नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं R.D. News इस पक्त की बड़ी खबर पाड़ी थाना पुलिस और D.H.T. टीम ने सहियोग तूप से काररवाई करते होए एक गौतसकर को गरपतार कर चार गौबन्स मुक्त कराए हैं वहीं एक पिकप गाड़ी को भी जप्त करने में सपलता आसिल की है D.H.T. टीम और पाड़ी थाना पुलिस ने सहियोग तूप से काररवाई को अंजाम दिया है पाड़ी थाने के A.S.I. सेर सिंग ने बताया की बरतपुर आईजी राबुल प्रकास एबंडी गैस्पी राजेक्स मिना के निर्देशन में लगातार ओप्रेशन नंदी प्रहार चला रखा है जिसके तैत काररवाई को अंजाम दिया गया है जहां डियाईश्टी टीम के साथ मिलकर एक बड़ी कारवाई की गई है और चार गोवनसो को मुक्त कराया गया है जहां मेबात में चल रही गोतसकरी और गोकसी की गटनाओं को लेकर बरतपुर रेंज आईजी राबुल प्रकास द्वारा चलाये गए नंदी अवियान के तैत डियाईश्टी टीम द्वारा एक गोतसकर को किरपतार कर उसके कवजे से चार गोवनसो को मुक्त कराकर पिकप गाड़ी को परामत किया गया है जहां पाड़ी थाने के एसाई सेर सिंग द्वारा पूरे मामले में अनुसंदान किया जा रहा है डियाईश्टी टीम पिरवारी सुल्तान सिंग और एसाई सेर सिंग ने बताया कि मक्विर द्वारा सूचना मिली कि जैपूर से एक पिकप गाड़ी में गोवनसो को बरकर अरियाना ले जाया जावेगा जो गंसोरा और मौटूका गाम के जंगलों से होकर निकलेगी जिसको लेकर डियाश्टी टीम पिरवारी सुल्तान सिंग की टीम द्वारा गंसोरा और मौटूका के जंगलों में नाका बंदी की गई जिसमें टीम द्वारा थाना सीकरी ताजपुर निवासी साइद पुत्तर ममसूरा को मौकेविच से गिरपतार कर उसके कवजे से दो गाय और दो बचडों को मुक्त करा कर पिकप गाड़ी को जब किया गया है और गौबंसों को गौशाला बिजबा दिया गया है जहां बरतपर आईजी की निर्देशन में डियाश्टी टीम और पाड़ी थाना पुलिस ने ओपलेशन नंदी प्राहर के तैत बड़ी काररवाई को अंजाम दिया गया है जहां डियाश्टी टीम अपनी मेवाद चेतर में महतपून भूमे का निवाती है जिसके तैत होते ही नाकबंदी कर देती है जहां दाना चेतर की पुलिस का भी सयोग लेते होए काररवाई में सपलता हासिल करती है उसी किरम में अब डियाश्टी टीम विवाद चेतर में ओनलाइन ठक सहित अन्य अपरादियों के लिए अवियान चला रही है जहां दिन रात एक कर डि गरफ्तार किया जाता है यहां डियाश्टी टीम ने एक गोतसकर को गरफ्तार कर चार गोबंसों को मुक्त कराने में सपलता हासिल की है अब पूरे मामले में अनुसंदान पाड़ी थाने के एसाई सेर सिंग द्वारा किया जा रहा है आरोपी को नियाल ले में पेश कर रिम पांड भी लिया गया है और आरोपी से पुलिस द्वारा कहनता से पूछताच की जा रही है कैई बड़े खुलासे होने की संबावना है